परिचय बच्चो इस पार्ट में आप समय के बारे में और अधिक जानेंगे आउ सीखें एक 24 घंटे वाली घड़ी का उप्योग करके समय पताना समय को बड़ी इकाईयों से छोटी इकाईयों में बदलना समय पर जोड और खटाओ के क्रिया कलापों का प्रदैशन करना 24 घंटे की घड़ी 24 घंटे वाली घड़ी का उप्योग, रेल और विबान के प्रस्थान के समय अंतरिक्षियान की उड़ान के समय सशस्त्र बलूं द्वारा हमले के समय का उल्लेख करने के लिए किया जाता है इसे बेहतर धंग से समझने के लिए आईए हम निम्न को समझते हैं 12 घंटे वाली और 24 घंटे वाली घड़ी की तुलना करना 12 घंटे वाली घड़ी के समय को 24 घंटे वाली घड़ी के समय में बदलना 24 घंटे वाली घड़ी के समय को 12 घंटे वाली घड़ी के समय में बदलना 12 घंटे वाली घड़ी के साथ तुलना ये एक 12 घंटे की घड़ी है, ये एक 24 घंटे के दिन को 12 घंटे से बने हुए दो पराबर हिस्सों में विभक्त करती है, दिन के पहले भाग की अवधी आधी रात को 12 बजे से लेकर दोपहर 12 बजे तक होती है, और घंटों को ए-म से दर्शाया जाता है, दिन के दूसरे भाग की अवधी दोपहर 12 बजे से लेकर आधी रात को 12 बजे तक होती है, और घंटों को पी-म से दर्शाया जाता है, 24 घंटे की घड़ी में दिन के एक से लेकर 24 तक 24 घंटे की संख्याएं होती है, ये दिन की शुरुवात को 0-0-0-0-0 बजे से और समाप्ति को 2-4-0-0-0 बजे से दर्शाती है, समय के पहले दो अंक घंटों को और अंतिम दो अंक मिन्टों को दर्शाते हैं, दिन के पहले भाग और दूसरे भाग के बीच के अंतर को दर्शाने के लिए 24 घंटे की घड़ी में ए-म या पी-म का प्रयोग नहीं किया जाता है, 24 घंटे की घड़ी में रूपा अंतरा, 12 घंटे और 24 घंटे की दोनों घड़ियां दिन के पहले 12 घंटों को एक समान धंग से दर्शाती हैं, 12 घंटे की घड़ी में 7-30 एम को 24 घंटे की घड़ी में 0-7-3-0-9 घंटे से दर्शाया जाता है, इसी प्रकार 11-45 एम को 11-45 घंटे से दर्शाया जाता है, 24 घंटे की घड़ी का हर समय 12 घंटे की घड़ी के 1-2-0-0-0 से कम की संख्या के साथ एम के अनुरूप होता है, दोपहर 12 बजे के बाद समय को दोनों घड़ियों में अलग-अलग तर्शाया जाता है, 12 घंटे की घड़ी के 1-0-0 आओ खेलें, 12 घंटे के पैटर्न के सही समय का 24 घंटे के पैटर्न से मिलान कीजिए, समय रूपान तरण यहां समय के बारे में कुछ तथे दिये गए हैं, एक साल बराबर बावन सप्ता, एक महिना बराबर चार सप्ता, एक साल बराबर 365 दिन, एक महिना बराबर 30 दिन, एक पकवाड़ा यानि दो सप्ता, 15 दिन, एक सप्ता, 7 दिन, एक दिन, 24 घंटे, एक घंटा साट मिनट, एक मिनट साट सेकंड, आईए अब इन तत्यों का उप्योग और प्रदेशन करते हैं, बड़ी इकाईों से छोटी इकाईों में रुपान तरण के लिए, बड़ी से छोटी इकाई, रश्मी के पिता देरादून के हैं, वो वहाँ एक सप्ता और साथ घंटे रुखेंगे, देरादून में उनके रुखने के समय को घंटों में व्यक्त कीजिए, एक सप्ता साथ दिन, एक दिन चौबिस घंटे, साथ दिन चौबिस गुणे साथ बराबर 168 घंटे, एक सप्ता और साथ घंटे बराबर 168 जमा साथ बराबर 175 घंटे, रश्मी के पिता, देरादून में 175 घंटे रुखेंगे, करिश्मा को अपना लंच समाब्द करने में 22 मिनट और 30 सेकंड का समय लगता है, करिश्मा दोरा लंच समाब्द करने में लगे समय को सेकंड में बताएं, करिश्मा अपना लंच समाब्द करने में 1350 सेकंड लेती है, विदेश में अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद सभा का भाई वापस लोटाया, वो USA में 2 साल और 5 सब्दा के लिए गया था, सभा के भाई के रुखने के समय को दिनों में बताएं, एक साल बराबर 365 दिन, दो साल बराबर 365 गुणे दो बराबर 730 दिन, एक सब्दा बराबर 7 दिन, पांच सब्दा बराबर 7 गुणे 5 बराबर 35 दिन, दो साल और पांच सब्ताह बराबर 730 जमा 35 बराबर 765 दिन सबा कभाई USA में 765 दिन लुका छोटी समय पर कारे कलाप आईए अब समय पर निमने लिखित कारे कलाप करना सीखते हैं जोड एवं खटाओ जोड आईए अब हम दू समय को जोड़ना सीखें लतिका ने सुमवार को 3 घंटे 40 मिनट पढ़ाई की और मंगलवार को 4 घंटे 50 मिनट तक पढ़ाई की लतिका ने पढ़ाई में कुल कितना समय बिताया लतिका के द्वारा सुमवार को बिताया गया समय तीन घंटे चालीस मिनट, लतिका के द्वारा मंगलवार को बिताया गया समय चार घंटे पचास मिनट, अध्ययन के लिए लतिका के द्वारा बिताया गया कुल समय साथ घंटे नपे मिनट, हम जानते हैं कि एक घंटा बराबर साथ मिनट, अता हम नपे मिनट से साथ को खटा और साथ घंटे में एक जोड़ते हैं। इस तरह लतिका ने पढ़ाई में आठ घंटे और तीस मिनट बिताए। ग्रीश मकाल के दौरान वेदिका ने उसकी चाजी के साथ तीन सब्ता और चार दिन और उसके जाजा के साथ दो सब्ता और छे दिन बिताए। वेदिका ने कितना समय उसके रिष्टेदारों के साथ बिताया। जबर साथ दिन होते हैं अता हम दस दिनों से साथ को घटाते हैं और पांच सब्ता हमें एक को जोड़ते हैं। इस तरह वेदिका ने छे सब्ता और तीन दिन अपने रिष्टेदारों के साथ बिताए। घटाओ। गंटे और पचास मिनट। हम पैंटीस में से पचास नहीं घटा सकते। अता हम एक घटा उधार लेते हैं। हम मिनट में साथ जोडते हैं और घटे में से एक घटाते हैं। अब हम घटाओ प्रदेशन कर सकते हैं। इस तरह आशीश भावेश से तीन घंटे 45 मिनट अधिक स्वया। आशा साथ तीस एम को काम करना शुरू करती है। और दस पंध्रा पी-म को काम करना बंदि करती है। आशा कितना समय काम करती है। हम समय को सबसे पहले 24 घंटे की घड़ी के अनुसार व्यक्त करते हैं। आशा काम करना बंद करती है बाईस पंध्रा घंटे 12.00 जमा 1.05। आशा काम करना शुरू करती है 0.7 तीस घंटे Пот हम 15 में से 30 को नहीं घटा सकते तो हम एक घंटा उधार लेते हैं। हम मिनट में 60 को जोडते हैं और घंटे में से एक कम कर देते हैं। चलिए अब घटाते हैं। अता आशा 14 घंटे और 45 मिनट काम करती है। वाणी अपनी दादी की घर जाने के लिए शुक्रवार को 46 पीम पर निकली और रविवार को 10.30 एम पर पहुंची। उसने यात्रा में कितना समय बिताया। शुक्रवार 46 पीम से लेकर शनिवार 46 पीम तक 24 घंटे। आईए अब हम 24 घंटे की घड़ी का उप्योग करते हैं। शनिवार 46 पीम से लेकर शनिवार 12 मध्यरात्री तक यात्रा का समय बराबर 24.00 घंटे खटा 14.40 घंटे बराबर 5 घंटे और 20 मिनट। शनिवार 12 मध्यरात्री से रविवार 10.30 एम तक यात्रा का समय 10 घंटे 30 मिनट। कुल यात्रा का समय 49 घंटे 50 मिनट। अता, वाणी यात्रा करने में 49 घंटे 50 मिनट बिताती है रीता के पिता का जन्म 25 दिसंबर 1967 में हुआ उन्होंने अपना कारोबार 15 मार्च सन 1991 में शुरू किया था जब उन्होंने आओ खेलें, सही विकलपों पर क्लिक करें हमने क्या चर्चा की 24 घंटे की घड़ी दिन की शुरुवात को 0000 घंटे में बताती है और समाप्ति को 2400 घंटे में बताती है 24 घंटे की घड़ी का हर समय 12 घंटे की घड़ी में 1200 से कम की संख्या के साथ AM के अनुरूप होता है 24 घंटे की घड़ी का हर समय 12 घंटे की घड़ी में 12.00 से अधिक की संख्या के साथ PM के अनुरूप होता है हम समय की बड़ी एकायों को छोटी एकायों में बदलने के लिए गुणा करते हैं हम समय की छोटी एकाईयों को बड़ी एकाईयों में बदलने के लिए भाग देते हैं.